गवर्नर स्टेट बैंक इस वक्त मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर रहे हैं, आपको दिखाते हैं।
इससे ज़ाहिर होता है कि मौजूदा लेंडिंग रेट्स के हमरा लिक्विडिटी की फराहमी से प्राइवेट सेक्टर क्रेडिट की रफ्तार बढ़ रही है। माली साल 2017 में आगे चलकर एक्सटर्नल सेक्टर के मंजरनामे पर असरअंदाज होने वाले अवामिल माली साल 2016 से मिलते जुलते हैं। मुतवक्को नॉन ऑयल इंपोर्ट्स के बढ़ने की बिना पर करंट अकाउंट डेफिसिट में मामूली इजाफे के बावजूद वर्कर्स रेमिटेंसेस में मुस्बत नमू से मैनेजेबल हदूद में रखी गई। साथ ही साथ फाइनेंशियल अकाउंट में मल्टीलैटरल प्रोजेक्ट लोन्स की खासी रकम आने से बैलेंस ऑफ पेमेंट्स में मजमूई तौर पर फाजिल रकम रखने में मदद मिलेगी। इम्कान है कि एम एस सी आई की जानिब से इमर्जिंग मार्केट्स इंडेक्स में पाकिस्तानी स्टॉक मार्केट की रिक्लासिफिकेशन की बना पर इस सरप्लस में फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट्स बढ़ने से मज़ीद इजाफा होगा। ताहम तेल की कीमतों में गैर मुतवक्को इजाफे का नतीजा ट्रेड डेफिसिट बढ़ने की सूरत में निकल सकता है। चाइना में स्लो डाउन के बाद आलमी तजारत में बगाड़ से यह मसला शिद्दत इख्तियार कर सकता है। खलीज के इलाके में स्लो डाउन से वर्कर्स रेमिटेंसेस में कमी आने का इम्कान भी हो सकता है। मज़ीद बरां ब्रेक्सिट के बाद की मुद्दत में यूरोपियन यूनियन में मुआशी बहाली के बारे में गैर यकीनी सूरत हाल के मुल्क में फाइनेंशियल इनफ्लोज़ और तजारत पर असरात मुरत्तब हो सकते हैं। माली साल 2017 में Pakistan की मुआशी नमू में मज़ीद इजाफ़ा होगा। इम्कान है कि मुआशी तहरीक माली साल 2016 में 2016 जैसे मुस्बत अवामिल के तसलसल से मदद मिलेगी, जो मैं एक एक करके आपके साथ शेयर करता हूँ। P S number one P S D P और सी पैक के तहत बढ़ती हुई सरमायाकारी। नंबर टू, सनतों को तवानाई की दस्तयाबी में बेहतरी।
नंबर थ्री, हमारी स्टेट बैंक की प्रूडेंट मॉनेटरी पॉलिसी का एक lagged impact. Four, private sector credit का भरपूर इस्तेमाल जो कि 2016 में हुआ। नंबर फाइव, अमन व अमान की बेहतर होती हुई सूरत हाल। मनफी सप्लाई शॉक्स, कमोडिटी प्राइसेस में मुसलसल कमी के रुझान और सलामती की सूरत हाल को पहुँचने वाले किसी भी धचके से माली साल 2017 में जीडीपी ग्रोथ के लिए मुकर्ररा 5.7 परसेंट के हदफ को हासिल करने का इम्कान मुतासर हो सक कर सकता है। इन ख़तरात की अदम मौजूदगी में मौजूदा मोमेंटम को बढ़ाने से माली साल 2017 में जीडीपी ग्रोथ में तेज़ी आ सकती है। इस मुमकिना मंजरनामे में दो अवामिल को मरकज़ी हैसियत हासिल होगी। पहला, पीएसडीपी और सीपैक रिलेटेड सरमायाकारी और सरगर्मियों में तेज़ी आएगी।
स्टेट बैंक के।
गवर्नर स्टेट बैंक अशरफ महमूद मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर रहे थे। मस्बत पॉलिसियों से अफरात ज़र पर काबू पाने में मदद मिली, ये कहना है गवर्नर स्टेट बैंक का, जबकि उनका कहना है कि ज़र मुबादला के ज़खायर और टैक्स महसूलात में भी नुमायाँ इजाफा हुआ है। गवर्नर स्टेट बैंक मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान कर रहे हैं।